नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Sarkar Study Waves Education में। आज के इस वीडियो हम MPPSC 2020 के मुख्य परीक्षा के पाठ्यक्रम को जो पूर्ण कराने की सीरीज चल रही है और प्री कम मेंस की जो सीरीज है, प्री कम मेंस यानी प्रीलिम्स और मेंस यानी प्रारंभिक परीक्षा और मुख्य परीक्षा दोनों का पाठ्यक्रम यहाँ पे कवर कराया जा रहा है। इसके अंतर्गत हम आज पढ़ने वाले हैं तृतीय प्रश्न पत्र में विज्ञान एवं तकनीकी के अंतर्गत इकाई दो में परमाणु, ठीक है, परमाणु ये टॉपिक आज आ, आज हमारा होने वाला है, ठीक है। इस टॉपिक को हम डिस्कस करेंगे बहुत ही विस्तार से। और इसके बाद जो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे अन्य जो टॉपिक है परमाणु संरचना, संयोजकता, बंध, परमाणु संलयन और विखंडन, ये अपने आप में बहुत बड़े बड़े टॉपिक है। यहाँ पे हम एक एक टॉपिक को अलग अलग पढ़ेंगे, ठीक है। यहाँ पे हम हम अभी पढ़ रहे हैं परमाणु, जो परमाणु संबंधित भौतिक अवधारणा है, जो जो दार्शनिकों ने दी है, जो वैज्ञानिक अवधारणा है उससे संबंधित। उसके बाद हम परमाणु संरचनाएं पढ़ेंगे, ये सारी चीज़ें हम एक एक करके पढ़ेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे इससे पहले मैं आपको बता दूँ, इकाई दो में हम पदार्थ, धातु या धातु आवर्त सारणी और आवर्तिता ये ये कंप्लीट कर चुके हैं। तत्व यौगिक मिश्रण, परिभाषा, रासायनिक प्रतीक, गुण, पृथ्वी पर उपलब्धता, ये सारी चीज़ें हम हम यहाँ पे देख चुके हैं, ठीक है। तो ये सारे टॉपिक कवर कर चुके हैं। इससे पहले मैं आपको बता दूं, इकाई एक यानी भौतिकी का पूरा पाठ्यक्रम यहाँ पे कंप्लीट कराया जा चुका है, पूरा पाठ्यक्रम यहाँ पे हो चुका है। और इससे अंतर्गत कार्यबल, ऊर्जा, ध्वनि, विद्युत, चुंबक, प्रकाश ऊर्जा, ये प्रकाश और ऊष्मा, ये सारे टॉपिक यदि आपको पढ़ना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस प्लेलिस्ट की इसकी प्लेलिस्ट की लिंक दी गई है, आप उस लिंक की सहायता से इन सारे लेक्चर्स को बारी बारी से देख सकते हैं आसानी से, ठीक है। तो यदि आपने अभी तक इन पाठ्यक्रम से संबंधित इन वीडियो को नहीं देखा है तो आप उन वीडियोस को जाकर देख सकते हैं। और मैं आपको बता दूं, यदि आप मुख्य परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो आपको आपके लिए उत्तर लेखन बहुत ही आवश्यक है, उत्तर लेखन कार्यक्रम बहुत ही आवश्यक है। और उत्तर लेखन के लिए, उत्तर लेखन का अभ्यास करने के लिए हमारे द्वारा उत्तर लेखन का Telegram Group Group बनाया गया है। उसमें रोजाना एक, एक आ, किसी टॉपिक संबंधित प्रश्न होते हैं विषयवार, ठीक है, विषयवार प्रश्न वहाँ पे होते हैं और आपको वहाँ पे उन प्रश्नों का उत्तर वहाँ पे देना होता है और उसकी समीक्षा एक दिन में यानी 24 घंटे के अंदर में हमारे द्वारा की जाती है कि आपका प्रश्न कितना अच्छा है, कितना खराब है, या किस कितनी कितनी इसमें सुधार की आवश्यकता है। तो इस प्रकार आप आपकी जो तैयारी है मुख्य परीक्षा की वो पूर्णतः यहाँ पे संयुक्त रूप से चल रही है, ठीक है, या यानी कंप्लीट रूप से आपको यहाँ पे तैयार करवाया जा रहा है मुख्य परीक्षा के लिए और साथ ही साथ प्रीलिम्स का सिलेबस यहाँ पे कंप्लीट कराया जा रहा है। तो आप उस उत्तर लेखन ग्रुप से भी जुड़ जाइए। उत्तर लेखन ग्रुप की की लिंक कहाँ पे मिलेगी, उसकी लिंक मिलेगी मिलेगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, सारे लिंक वहाँ पे दे दी गई, आप जाइए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ठीक है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो वीडियो के नीचे रहता है वहाँ पे जाइए, सारे लिंक्स वहाँ पे दे दी गई है, सारे लेक्चर्स की लिंक वहाँ पे मिल जाएगी आपको। तो आप वहाँ से उस लिंक से ज्वाइन करके अन, जो अन्य जो लाभ है वो ले सकते हैं।
यदि आप MPPSC और Vyapam से संबंधित एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो Unacademy आपके लिए लेकर आए हैं लाइव स्पेशल क्लासेस और free test series. Live special classes में आपको क्या मिलेगा, आपको इंटरेक्ट करने का मौका मिलेगा टॉप एजुकेटर्स से और आपको लाइव क्लासेस मिलेगी। और इसके लिए आपको डाउनलोड करना होगा Unacademy का ऐप और आपको लॉगिन होना पड़ेगा और अपना गोल चूज करना पड़ेगा MPPSC और Vyapam से संबंधित, और आपकी लर्निंग यहाँ से स्टार्ट होती है only on India's largest learning platform Unacademy पर। Unacademy का जो ऐप है इस प्रकार दिखता है और आप यहाँ पे जो अपना गोल चूज करेंगे वो इस प्रकार कर सकते हैं MPPSC और Vyapam से संबंधित। साथ ही साथ यहाँ पे आपको मिलते हैं डाउट क्लियरिंग सेशन, आप अपने डाउट क्लियर कर सकते हैं इन सेशन में अपने क्वेश्चन भेज के, और आप यहाँ पे टाइप करके कर सकते हैं अपने क्वेश्चन वहाँ पे भेज सकते हैं और साथ ही साथ इमेज के फॉर्म में भी वहाँ पे भेज सकते हैं। इसके साथ आप जो एमसीक्यू वगैरह जब कंडक्ट कराए जाएंगे तो आप पोल के माध्यम से अपने एमसीक्यू का आंसर वहाँ पे दे सकते हैं। साथ ही साथ पीडीएफ और नोट्स यदि डाउनलोड करना है तो यहाँ पे इसका भी ऑप्शन है। हर हर लेक्चर के बाद आपको यहाँ पे इसके नोट्स डाउनलोड करने के ऑप्शन मिल जाते हैं। और इसके साथ MPPSC T20 series आपको यहाँ पे मिल रही है डेली आठ बजे। इसमें बीस क्वेश्चन होंगे और बीस मिनट में आपको इनके आंसर देने देने होंगे। इसके साथ आपको मिलता है इसमें रियल टाइम एग्जाम एक्सपीरियंस। और ये जो ये जो पेपर होगा इसका जो इसमें जो भी डाउट होंगे आपको वो कंप्लीट जो आपके क्लियर कराए जाएंगे साढ़े आठ बजे से साढ़े नौ बजे तक डेली, जो टॉप एजुकेटर्स है उनके द्वारा। Free live क्लास और प्लस क्लास में क्या फ़र्क है, यहाँ पे प्लस क्लास में आपको मिलेंगे complete syllabus, unlimited practice sets और पीडीएफ नोट्स यहाँ पे अनलिमिटेड मिलेंगे आपको, और all doubt solve by top educators. और यदि आप फ्री क्लास यहाँ पे ज्वाइन करेंगे तो आपको यहाँ पे ये सारी चीज़ें जो हैं वो लिमिटेड हो जाएगी। इसके और क्या बेनिफिट्स है, आप अपने पसंदीदा टीचर से पढ़ सकते हैं और विभिन्न प्रकार के यहाँ पे बैच है, आप उन बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। और यहाँ पे डाउट क्लियरिंग सेशन भी होते हैं और यहाँ पे पोल भी क्रिएट कराए जाते हैं, कमेंट्स आप कर सकते हैं जो भी आपके कमेंट्स हैं, और यहाँ पे क्विज भी सॉल्व कराई जाती है। वन subscription आपको लेना पड़ेगा और अनलिमिटेड एक्सेस आप इससे प्राप्त कर सकते हैं। आप यहाँ पे इन लेक्चर्स को डाउनलोड कर सकते हैं, इन वीडियोस को डाउनलोड कर सकते हैं, ऑफलाइन आप देख सकते हैं बाद में, और पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं रिवीजन के लिए। आप देख सकते हैं यहाँ पे जो बैच है अक्टूबर में वो इस प्रकार से शुरू होने वाली है, जैसे एमपीएसआई का बैच है, एमपीएसआई की बैच, जो अन्य बैच सेकंड बैच है, ठीक है, इस प्रकार से जो अन्य बैच है आप इनमें से जो भी आपको पसंद है आप इन बैच में एनरोल हो सकते हैं। subscription लेते टाइम आप हमारे प्रोमो कोड का यूज़ कर सकते हैं। प्रोमो कोड है sarkar10, इससे आपको दस प्रतिशत तक की छूट मिल सकती है इस subscription में, तो इस प्रोमो कोड का उपयोग आप ज़रूर करें। आप इस क्लास का subscription ले सकते हैं और ये पढ़ाई जा रही है मध्य प्रदेश के टॉप एजुकेटर्स के द्वारा।
परमाणु यानी एटम के अंतर्गत जो टॉपिक डिस्कस करने हैं वो ये हैं, भारतीय दर्शन में परमाणुवाद, यूनानी दर्शन में परमाणुवाद, डाल्टन का परमाणु सिद्धांत, परमाणु और अणु। अणु के बाद हम इसके प्रकार देखेंगे, सम अणु अथवा तत्व के अणु, विषम अणु अथवा यौगिक के अणु। इसके बाद परमाणुकता, परमाणुकता हम समझेंगे, आयन और धनायन और और कैटायन। धनायन को हम बोलेंगे कैटायन, ऋणायन को बोलेंगे हम एनायन। तो ये दोनों इसके आयन के प्रकार भी हम यहाँ पे देखने वाले हैं। सबसे पहले हम देखते हैं भारतीय दर्शन में परमाणुवाद यानी एटॉमिज्म इन इंडियन फिलोसॉफी। देखते हैं क्या था ये। भारतीय दर्शन में सृष्टि के मूल में महा पंच महाभूत की संकल्पना की गई है। किसकी? पंच महाभूत की संकल्पना की गई है, जिसमें वायु, अग्नि, जल, पृथ्वी तथा आकाश को द्रव्य का मूल तत्व यानी फंडामेंटल एलिमेंट माना गया है। ये माना गया ये माना गया है कि द्रव्य किस किस से मिले बन, मिलकर बने होते हैं? वायु, अग्नि, जल, पृथ्वी और आकाश। ठीक है, जो द्रव्य है इन चीज़ों से मिलकर बने होते हैं, इन्हें फंडामेंटल एलिमेंट माना गया है भारतीय दर्शन के अनुसार। ठीक है, इसी दार्शनिक परंपरा की एक एक शाखा वैशेषिक दर्शन में, कौन सी शाखा है? वैशेषिक दर्शन में महर्षि कणाद जो छठी शताब्दी शताब्दी ईसा पूर्व में हुए हैं, उन्होंने सृष्टि के मूल में चार प्रकार के तत्वों वायु, अग्नि, जल और पृथ्वी को स्वीकारा है। कितने प्रकार के तत्व को स्वीकारा है? वायु, अग्नि, जल और पृथ्वी, ये चार प्रकार के तत्वों को इन्होंने स्वीकारा है। महर्षि कणाद के मत अनुसार यदि किसी द्रव्य या पदार्थ को लगातार विभाजित किया जाए, यदि किसी पदार्थ को लगातार विभाजित किया जाए, उसको टुकड़ों में बांटा जाए, तो अंततः वह सूक्ष्मतम कण प्राप्त होगा जिससे जिसे और अधिक विभाजित करना संभव नहीं होगा। ठीक है, यदि हम द्रव्य को और टुकड़ों में बांटें या विभाजित करें तो हमको अंत में एक ऐसा जो ऐसा कण प्राप्त होगा जो कि और ज़्यादा विभाजित करने योग्य नहीं होगा। ठीक है, महर्षि कणाद ने उस अविभाज्य या सूक्ष्मतम कण को क्या कहा है? जो विभाजित नहीं हो सकता उस कण को क्या कहा है? परमाणु, या उसे परम अणु कहा है। क्या कहा है? परम अणु या परमाणु। एक अन्य भारतीय दार्शनिक पकुत कोच्चायन के अनुसार मूल कण या जिसको हम परमाणु बोलेंगे, जो मूल कण है या परमाणु है, स्वतंत्र अवस्था में नहीं बल्कि संयुक्त अवस्था में पाए जाते हैं तथा इनकी विविध परिमाण में संयोजन ही द्रव्य को विभिन्न स्वरूप प्रदान करता है। ठीक है, इसका जो संयुक्त रूप है वो ही जो विविध परिमाण है, इसमें जो संयोजन होता है उसको, उसके कारण ही यहाँ पे द्रव्य का जो विभिन्न स्वरूप है, बहुत अलग-अलग प्रकार के स्वरूप है, वो यहाँ पे देख, देखने को मिलते हैं या वो बहुत प्रकार के स्वरूप है वो यहाँ पे दर्शाते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। यूनानी दर्शन में परमाणुवाद। यूनानी दार्शनिकों के अनुसार परमाणुवाद क्या था, यानी एटॉमिज्म इन ग्रीक फिलोसॉफी।
पांचवी शताब्दी ईसा पूर्व यूनानी दार्शनिक ल्यूसिपस तथा डेमोक्रिटस, कौन कौन से थे दो दार्शनिक, ल्यूसिपस और डेमोक्रिटस ने प्रतिपादित किया कि सभी पदार्थों का निर्माण विभिन्न प्रकार के सूक्ष्म एवं अविभाज्य कणों से हुआ है। किससे हुआ है? सूक्ष्मतम एवं अविभाज्य कणों कणों से हुआ। किसका? सभी जो पदार्थ है उसका निर्माण, ठीक है। उन्होंने इन कणों को एटम या फिर एट, एटमोस, एटमोस, एटम या फिर एटमोस नाम दिया, जिसका शाब्दिक अर्थ होता है अविभाज्य, अविभाज्य, ठीक है। तत्पश्चात इसके पश्चात एपिकुरस, एपिकुरस जो कि 341 से 270 ईसा पूर्व के, के, के जो समयकाल है उसमें हुए हैं, तथा लुक्रेटियस आदि ने अनेक दार्शनिकों ने आदि अनेक दार्शनिकों ने परमाणुवाद पर अपने मत प्रस्तुत किए हैं। ये अन्य जो अन्य जो वैज्ञानिक हुए या फिर जो दार्शनिक हुए, वैज्ञानिक नहीं ये दार्शनिक थे, इन्होंने अपने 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 अन्य जो परमाणुवाद के सिद्धांत है वो यहाँ पे प्रतिपादित किए हैं। तो हम इसके बाद देखते हैं, ये तो दार्शनिकों के दार्शनिकों के मत हमने देखे। अब हम देखते हैं वैज्ञानिक मत, ठीक है। वैज्ञानिक दार्शनिकों के बाद जो वैज्ञानिक मत आया वो पहला मत आया था जॉन डाल्टन का। तो सबसे पहला वैज्ञानिक मत किसने दिया था? जॉन डाल्टन ने परमाणु का सिद्धांत, ठीक है, परमाणुवाद का जो सिद्धांत है यानी परमाणुवाद या फिर जो परमाणु का सिद्धांत है वो दिया था वैज्ञानिक पद्धति से। किसने दिया था? जॉन डाल्टन नामक वैज्ञानिक ने, ठीक है। इनके अनुसार क्या था, इनकी परिभाषा हम देखते हैं। प्रत्येक पदार्थ छोटे छोटे कणों से मिलकर बना होता है, ठीक है। ध्यान दीजिए यहाँ पे जो प्रत्येक पदार्थ है छोटे छोटे कणों से मिलकर बना होता है, जिन्हें परमाणु कहते हैं। क्या कहते हैं? परमाणु। प्रत्येक पदार्थ छोटे छोटे कणों से मिलकर बना होता है जिन्हें परमाणु कहते हैं, और परमाणु को किसी भी भौतिक या रासायनिक विधि से विभाजित नहीं किया जा सकता है। ये है डाल्टन का परमाणु सिद्धांत के अंतर्गत इसकी परिभाषा, ठीक है। डाल्टन्स एटॉमिक थ्योरी यही है, ठीक है। अब इसके बारे में आगे बढ़ते हैं। पदार्थ या मैटर हमेशा से ही वैज्ञानिकों के बीच शोध का अति महत्वपूर्ण विषय रहा है, ठीक है। वैज्ञानिक हमेशा से जानना चाहते हैं कि या फिर जानना चाहते थे कि पदार्थ किन मूलभूत कणों से मिलकर बना है, उनके गुण क्या होते हैं और ये इनका आकार कैसा होता है, और अन्य प्रकार की जो जो परमाणु रहते हैं उसमें किस प्रकार के गुण रहते हैं या किस प्रकार से बने हैं या और अन्य जो भी जानकारियाँ रहती हैं वो इससे संबंधित जो विषय हैं या फिर इससे संबंधित जो प्रश्न है वो हमेशा से ही वैज्ञानिकों के शोध का विषय रहे हैं, ठीक है। यही कारण था कि इस विषय को लेकर अनेक सिद्धांत प्रतिपादित हुए। इन सवालों के हल जानने का प्रयास, जो पहला प्रयास है वो एक ब्रिटिश अध्यापक जॉन डाल्टन ने 1803 में किया।
जॉन डाल्टन का परमाणु सिद्धांत, जैसा कि हम इसके बारे में पढ़ चुके हैं, ये द्रव्यमान संरक्षण का नियम यानी लॉ ऑफ मास कंजर्वेशन, किससे? लॉ ऑफ मास कंजर्वेशन और स्थिर अनुपात नियम लॉ ऑफ कांस्टेंट प्रोपोर्शन पर आधारित था। किस पर आधारित था? द्रव्यमान संरक्षण के नियम और स्थिर अनुपात के नियम पर ही आधारित था। किसका? डाल्टन का परमाणु सिद्धांत। डाल्टन के सिद्धांत के मुख्य बिंदु हम देखते हैं यहाँ पे। तो प्रत्येक तत्व अतिसूक्ष्म अविभाज्य कणों से मिलकर बना है जिन्हें परमाणु या एटम कहते हैं। ये ये डाल्टन के सिद्धांत के मुख्य बिंदुओं में से एक है। अगला हम देखते हैं, एक तत्व के सभी परमाणु आकार तथा गुणों में, देखिए यहाँ पे दो चीजें दी गई, आकार और गुणों में समान होते हैं किंतु भिन्न भिन्न तत्वों के भिन्न के परमाणु भिन्न भिन्न होते हैं। ठीक है, यहाँ पे कहने का मतलब क्या है, और ये दूसरी लाइन का भिन्न भिन्न तत्वों के परमाणु के के गुण भी भिन्न भिन्न होते हैं। ये दो लाइन का मतलब मैं आपको बताता हूँ। ठीक है, मान लीजिए यहाँ पे कोई परमाणु है, जैसे हाइड्रोजन परमाणु, ठीक है, हाइड्रोजन परमाणु है, तो जो अन्य हाइड्रोजन परमाणु और रहेंगे, ये हाइड्रोजन परमाणु, हाइड्रोजन परमाणु, तो इसमें जो इसके आकार और गुण रहेंगे वो भी वो वैसे ही ये अन्य जो हाइड्रोजन परमाणु है वो दर्शाएंगे। ठीक है, ये हाइड्रोजन परमाणु इस प्रकार के जो बहुत सारे हाइड्रोजन परमाणु है वो दर्शाएंगे क्या, आकार और गुण समान दर्शाएंगे इसके। इस प्रकार हम दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं क्लोरीन। क्लोरीन से संबंधित जो जो अन्य क्लोरीन परमाणु है, जैसे ये क्लोरीन परमाणु है, ऐसा ही कोई अन्य क्लोरीन परमाणु जो ऐसे होगा, ये हो गया, ये क्लोरीन परमाणु हो गया, ये क्लोरीन परमाणु होगा। इस प्रकार ये भी क्या दर्शाएंगे, जैसा इसका आकार होगा, जैसे इसके गुण होंगे, वो भी वैसे ही दर्शाएंगे, यानी इसमें ये समान परमाणु समान गुण और समान आकार दर्शाएंगे। ठीक है, लेकिन यदि हम बात करें भिन्न भिन्न परमाणु की, तो जैसे हम इन दोनों को कंपेयर करते हैं, ठीक है, तो हाइड्रोजन परमाणु और क्लोरीन परमाणु की जब हम तुलना करेंगे तो इन दोनों में, इन दोनों में, इन दोनों जब तुलना करेंगे तो इन दोनों के, इन दोनों परमाणु के गुण और आकार ये भिन्न भिन्न दर्शाएंगे। ठीक है, ये क्योंकि ये दोनों परमाणु अलग है, अलग अलग परमाणु अलग अलग गुण और अलग अलग आकार दर्शाते हैं, जैसा कि एग्जाम्पल मैंने आपको बता दिया। ठीक है, इन दोनों लाइन का जो जो शाब्दिक अर्थ है, जो एकदम सरल भाषा में जो अर्थ है, वो मैंने यहाँ पे आपको बता दिया। ठीक है, इसी प्रकार हम बहुत हाइड्रोजन और क्लोरीन के अलावा और बहुत सारे एग्जाम्पल भी ले सकते हैं। जैसे हम हम यहाँ पे एग्जाम्पल लेंगे, यहाँ पे लेते हैं जैसे कार्बन का ले लिए और नाइट्रोजन का ले लिए, ठीक है, या फिर और जो है हीलियम का ले लिए और हीलियम का हीलियम का पोटेशियम का ले लिए, ठीक है। तो यहाँ पे हीलियम हीलियम के जो परमाणु रहेंगे या पोटेशियम पोटेशियम के जो परमाणु रहेंगे वो एक समान होंगे, आकार और गुण समान दर्शाएंगे। लेकिन हम इन दोनों को कंपेयर करेंगे या फिर आपस में इनको कंपेयर करेंगे या किसी को भी दो परमाणु, दो अलग अलग दो अलग अलग परमाणु को कंपेयर करेंगे तो वहाँ पे इनके जो आकार है और जो गुण है वो अलग अलग दर्शाएंगे। ठीक है, अगला देखते हैं, परमाणु अविनाशी होता है, अर्थात रासायनिक अभिक्रिया में परमाणु को ना तो उत्पन्न कर सकते हैं और ना ही नष्ट कर सकते हैं। परमाणु अविनाशी होता है और इसको हम ना तो हम बना सकते हैं ना ही नष्ट कर सकते हैं, ठीक है। ये है एक अविनाशी होता है, ठीक है। परमाणु क्या होता है? अविनाशी, इसको हम, हम ना तो उत्पन्न कर सकते हैं और ना ही नष्ट कर सकते। बहुत ही पावरफुल और बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन है, ठीक है, इसको याद रखना, ये डाल्टन के परमाणु सिद्धांत के अंतर्गत। अगला देखते हैं, तत्वों के परमाणु आपस में संयोग करके संयुक्त परमाणु बनाते हैं, ठीक है। जो तत्वों के ये परमाणु रहते हैं वो आपस में संयोग करके संयुक्त परमाणु बनाते हैं तथा आधुनिक शब्दों में इस संयुक्त परमाणु को हम अणु कहते हैं। क्या कहेंगे? अणु। परमाणु आपस में मिलकर क्या बनाते हैं? संयुक्त परमाणु, ठीक है। तो संयुक्त परमाणु को हम वर्तमान भाषा में क्या बोलेंगे? अणु। जो अभी जो, अभी जो आधुनिक शब्दावली है उस, उसके अंतर्गत हम इसको बोलते हैं अणु, ठीक है, अणु। और अन्य बातें इसकी देखते हैं मुख्य बिंदु डाल्टन के परमाणु सिद्धांत के अंतर्गत। तो भिन्न भिन्न तत्वों के परमाणु साधारण पूर्ण संख्या के अनुपात में परस्पर संयोग करते हैं। भिन्न भिन्न तत्वों के जो परमाणु हैं साधारण पूर्ण संख्या के अनुपात में संयोग करते हैं, ठीक है। जैसे हम बात करें पूर्ण संख्या की, तो एक दो तीन चार इस प्रकार से जो पूर्ण संख्या होती है, तो यहाँ पे इस प्रकार से ये, ये आपस में अपने आप में पूर्ण है। तो ये जब अनुपात इनका बनेगा तो एक अनुपात दो इस प्रकार से होगा, दो अनुपात चार इस प्रकार से, चार अनुपात पाँच इस प्रकार से जो, जो भी अनुपात बनेगा वो कैसा बनेगा? वो होगा पूर्ण संख्या के अनुपात में। कैसे होगा? पूर्ण संख्या के अनुपात में, ठीक है। यहाँ पे जिससे यौगिकों का निर्माण होता है, ठीक है, जो पूर्ण संख्या के अनुपात में जब ये भिन्न भिन्न तत्वों के परमाणु मिलेंगे तो इससे किसका निर्माण होगा? यौगिक, यौगिकों का निर्माण होगा, ठीक है। अगला पॉइंट देखते हैं, रासायनिक अभिक्रियाओं में तत्वों के परमाणु संयुक्त यानी कंबाइन, पृथक यानी सेपरेट और तथा पुनर्व्यवस्थित रीअरेंज होते हैं, ठीक है। रासायनिक अभिक्रियाओं में तत्वों के जो परमाणु होते हैं संयुक्त, पृथक और पुनर्व्यवस्थित होते हैं, ठीक है। ये थे डाल्टन के परमाणु सिद्धांत के मुख्य बिंदु। अब हम देखते हैं डाल्टन के परमाणु सिद्धांत के अनुप्रयोग, ठीक है। डाल्टन का परमाणु सिद्धांत है, इसका अनुप्रयोग क्या है? डाल्टन के परमाणु सिद्धांत पदार्थ की संरचना के मूलभूत, ठीक, पदार्थ की संरचना के मूलभूत विचार को प्रस्तुत करता है। किसके विचार को प्रस्तुत करता है? पदार्थ की मूलभूत संरचना की, ठीक है, पदार्थ की संरचना के मूलभूत विचार को ये प्रस्तुत या प्रदर्शित करता है। इसके अनुसार परमाणु पदार्थ के निर्माण की सबसे छोटी इकाई है। डाल्टन के अनुसार जो परमाणु है पदार्थ के निर्माण की सबसे छोटी इकाई है, ठीक है।
डाल्टन का परमाणु सिद्धांत उस समय तक ज्ञात रासायनिक संयोग के नियम यानी लॉ ऑफ केमिकल कंपोजिशन की अवधारणा को समाहित करता है, जैसे जैसे द्रव्यमान संरक्षण का नियम तथा निश्चित अनुपात का नियम ये प्रदर्शित करता है। कौन? डाल्टन का परमाणु सिद्धांत। ठीक है, और डाल्टन का परमाणु सिद्धांत गुणित अनुपात के नियम यानी लॉ ऑफ मल्टीपल प्रोपोर्शन की भी व्याख्या करता है। ठीक है, ये उस समय के जो नियम आ चुके थे, ठीक है, तो नियम कौन से? लॉ ऑफ केमिकल कंपोजिशन यानी रासायनिक संयोजन के नियम, यानी रासायनिक संयोग के नियम, उनको भी ये प्रदर्शित करता है। यह सिद्धांत भिन्न भिन्न तत्वों के परमाणु की भिन्न विभिन्नता को प्रदर्शित करता है। ठीक है, भिन्न भिन्न तत्वों के परमाणु के में परमाणु में जो विभिन्नताएं होती है उसको ये दर्शाता है डाल्टन का परमाणु सिद्धांत। अब इस सिद्धांत की कुछ सीमाएं भी थी, ये सिद्धांत उन्होंने दिया, इसकी कुछ सीमाएं थी, तो इन, इनकी सीमाएं को हम देखते हैं। डाल्टन के अनुसार तत्वों के निर्माण की सूक्ष्मतम इकाई परमाणु है। जो डाल्टन के परमाणु सिद्धांत के अनुसार हमने क्या देखा कि तत्वों के निर्माण की जो सूक्ष्मतम इकाई है वो क्या है? परमाणु, एटम है। ठीक है, जबकि यौगिकों की सूक्ष्मतम जो इकाई होती है, यौगिकों की सूक्ष्मतम इकाई संयुक्त परमाणु, यौगिकों की सूक्ष्मतम इकाई क्या है? संयुक्त परमाणु यानी कंपाउंड एटम है। ठीक है, जो संयुक्त संयुक्त परमाणु जिसकी बात हो रही है, ठीक है, जो डाल्टन डाल्टन के परमाणु सिद्धांत द्वारा दिए गए हैं, वास्तव में जिस संयुक्त परमाणु की की अवधारणा की जो बात हो रही है यहाँ पर, या फिर डाल्टन ने जो दिया है, तो ये ये क्या था? जो संयुक्त परमाणु था वह अणु था। क्या था? अणु, यानी अणु की, अणु के बारे में यहाँ पे डाल्टन ने बताया था। जो संयुक्त परमाणु की अवधारणा जो बताया था वो वास्तव में क्या थी? अणु, अणु के परमाणु की अवधारणा थी। ठीक है, यह सिद्धांत बर्जीलियस परिकल्पना की व्याख्या नहीं करता है, जिसने प्रतिपादित किया कि ताप व दाब की समान परिस्थितियों में, बर्जीलियस परिकल्पना के अनुसार ताप व दाब की समान परिस्थितियों में गैसों के समान आयतन में, यहाँ देखिए कंडीशन बता रही है कि ताप व दाब की समान परिस्थितियों में गैसों के समान आयतन में परमाणु की संख्या समान होती है। ये इस, ये जो डाल्टन का परमाणु सिद्धांत है इस नियम को सेटिस्फाई नहीं करता है। ठीक है, इस नियम की व्याख्या ये नहीं करता है। यह सिद्धांत इस तथ्य की की व्याख्या भी नहीं करता है कि परमाणु आपस में क्रिया करके अणु क्यों बनाते हैं। ठीक है, परमाणु आपस में क्रिया करके अणु क्यों बनाते हैं, या फिर इस जो संयुक्त परमाणु ये बना रहे हैं वो आपस में क्यों क्यों क्रिया करते हैं और क्यों बनाते हैं अणु, या फिर क्यों संयुक्त परमाणु बनाते हैं। ये ये जो परमाणु सिद्धांत है डाल्टन का परमाणु सिद्धांत, इसकी व्याख्या नहीं कर सका। यह परमाणु यह परमाणु तथा अणुओं की ठोस, द्रव और गैस की भौतिक अवस्थाओं में बलों की प्रकृति के विषय में कोई प्रकाश नहीं डालता है। ठीक है, आगे देखते हैं।
यह समस्थानिकों यानी आइसोटोप, समस्थानिकों मतलब, समस्थानिक मतलब परमाणु का जो परमाणु क्रमांक होता है वो सेम रहता है यानी समान रहता है, लेकिन इनका द्रव्यमान अलग अलग होता है। जैसे हाइड्रोजन की बात करें, हाइड्रोजन, हाइड्रोजन फिर हाइड्रोजन का एग्जांपल हम ले सकते हैं, इसमें समस्थानिक होते हैं हाइड्रोजन, ड्यूटीरियम और ट्राइटियम, ठीक है। तो ये तीन इसके समस्थानिक होते हैं, ठीक है। वन एच, यहाँ पे देखते हैं हम, यह वाले एग्जांपल में देखिए आप, one H one, one H two, one H three, ये यहाँ पे देखते हैं one H one, one H two, one H two और वन एच थ्री, ठीक है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो नीचे जो दी गई है संख्या वो होती है परमाणु क्रमांक। इस प्रकार से हम परमाणु को दर्शाते हैं, ये हम आगे देखेंगे, ठीक है। यदि आपको समझ में नहीं आ रहा है अभी तो कोई बात नहीं, हम आगे के टॉपिक्स में उसे डिस्कस करेंगे। यहाँ पर समझ लिए कि समस्थानिक क्या होते हैं। समस्थानिक में स्थान समान होते हैं, उस जो परमाणु होते हैं उनके स्थान क्या होते हैं, समान होते हैं, लेकिन द्रव्यमान यहाँ पे अलग अलग होता है, ठीक है। उन परमाणु का द्रव्यमान क्या होता है, अलग अलग होता है, ठीक है। तो ये होते हैं समस्थानिक। यह समस्थानिक को यानी आइसोटोप्स की उपस्थिति तथा गै-लुसाक के आयतन नियम यानी लॉ ऑफ गैसियस वॉल्यूम की व्याख्या नहीं करता है। यानी ये किसकी व्याख्या नहीं करता है, गैलुस समस्थानिक की उपस्थिति तथा गैलुसाक के आयतन नियम की व्याख्या ये नहीं करता है डाल्टन का परमाणु सिद्धांत। ये इसकी सीमाएं हैं, ठीक है। और देखते हैं आगे, यह सिद्धांत इस तथ्य की भी व्याख्या नहीं करता है कि भिन्न भिन्न तत्वों के, के परमाणु द्रव्यमान, आकार और संयोजकता अलग अलग क्यों होती है, ये इसकी व्याख्या भी नहीं करता है, ठीक है। तो ये इसके सीमाएं हैं परमाणु, परमाणु जो परमाणु सिद्धांत जो दिया था डाल्टन ने, ठीक है, डाल्टन द्वारा दिए गए परमाणु सिद्धांत की यहाँ पे ये सीमाएं हैं, ठीक है। मैं बार बार फोन की तरफ देख रहा हूँ, मुझे कुछ काम है इसलिए कोई आने वाला है, इस कारण मैं यहाँ पे बार बार देख रहा हूँ, आप, आप डिस्टर्ब ना हो, यदि आपको थोड़ा बहुत डिस्टर्ब हो रहा हो तो I am sorry. चलिए हम आगे देखते हैं डाल्टन परमाणु सिद्धांत की वर्तमान स्थिति, ये देखते हैं हम इसकी वर्तमान स्थिति क्या है। तो इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन तथा अन्य उप परमाणविक यानी सब एटॉमिक कणों की खोज से पहले यह सिद्ध हो चुका है, कणों की खोज से यह सिद्ध हो चुका है कि परमाणु अविभाज्य नहीं है, ठीक है। जब इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की खोज हुई, वैज्ञानिकों द्वारा इनकी खोज की गई तो तथा अन्य उप उप परमाणुविक कणों की खोज की गई तो इस खोज से यह सिद्ध हो चुका है कि परमाणु अविभाज्य नहीं है, ठीक है, परमाणु अविभाज्य नहीं है। अगला जो है समस्थानिकों यानी आइसोटोप्स की खोज के पश्चात यह सिद्ध हो चुका है कि एक ही तत्व के परमाणु के परमाणु द्रव्यमान भिन्न भिन्न हो सकते हैं। उदाहरण के लिए हाइड्रोजन, हाइड्रोजन के जो समस्थानिक है ये इससे हम एग्जाम्पल ले सकते हैं, ठीक है। One H one, one H two, one H three, ये हाइड्रोजन के जो समस्थानिक है उससे हम ये, ये समझ सकते हैं। एक ही, एक ही तत्व के परमाणु के द्रव, परमाणु के द्रव्यमान भिन्न भिन्न हो सकते हैं।
और अगला है समभारिक के तौर पे, समभारिक यानी आइसोबार की खोज के बाद यह सिद्ध हो चुका है कि भिन्न भिन्न तत्वों के परमाणु के द्रव्यमान समान हो सकते हैं, कि भिन्न भिन्न तत्वों के परमाणु द्रव्यमान समान हो सकते हैं। जैसे यहाँ पे आर्गन की बात करें, यहाँ पे पोटेशियम की बात करें, यहाँ पे कैल्शियम की बात करें, तो इनके परमाणु क्रमांक अलग अलग है, लेकिन परमाणु द्रव्यमान यहाँ पे समान है। चालीस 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 ए एम यू, तीनों के जो परमाणु द्रव्यमान है वो समान है। अगला है नाभिकीय रसायन के उदय के पश्चात एक परमाणु का दूसरे परमाणु में परिवर्तन संभव हो गया है, ठीक है। अगला है परमाणु आपस में भिन्नात्मक अनुपात में भी क्रिया कर सकते हैं, भिन्नात्मक अनुपात में भी में भी क्रिया कर सकते हैं, लेकिन जो डाल्टन के परमाणु सिद्धांत के अनुसार क्या बताया गया था, यहाँ पे जो पूर्ण संख्या के अनुपात रहते हैं, ठीक है, पूर्ण संख्या के अनुपात में और ये आ, ये क्रिया कर सकते हैं, ये आपस में क्रिया कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे जो बाद में डिस्कवरी से उसमें पता चला कि भिन्नात्मक अनुपात में भी ये क्रिया कर सकते हैं, ठीक है। जैसे एक बटे दो या तीन बटे दो इस प्रकार के अनुपात में भी ये क्रिया कर सकते हैं, ठीक है। ये पहले क्या करते थे, जैसे मान लीजिए एक अनुपात आठ या दो अनुपात एक इस प्रकार से संयोग करते थे आपस में, ठीक है, या फिर क्रिया करते थे, तो बाद में ये पता चला कि ये भिन्न में भी कर सकते हैं, एक बटे दो अनुपात चार या इस प्रकार से जो एग्जाम्पल मैं आपको दे रहा हूँ कि इस प्रकार से भी ये भिन्नात्मक अनुपात में भी क्रिया कर सकते हैं। इसके बाद एट the end देखते हैं हम, आधुनिक परमाणुवाद भले ही डाल्टन के परमाणु सिद्धांत से अलग है, लेकिन रसायन रसायन विज्ञान में उनके योगदान का बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान रहा है, क्योंकि उनके सिद्धांत देने के बाद ही इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन तथा अन्य कणों की खोज हुई। डाल्टन के परमाणु सिद्धांत के बाद ही, ठीक है, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन तथा अन्य कणों की यहाँ पे खोज हुई। कई अवधारणा के बारे में दुनिया को पता चला इससे, और इन सब कारणों से डाल्टन का परमाणु सिद्धांत रसायन विज्ञान का सैद्धांतिक आधार बना। तो ये थी इसकी इंपॉर्टेंस, ठीक है। अब पढ़ेंगे परमाणु के बारे में, जो टॉपिक है इसके अंतर्गत परमाणु द्रव्य की संरचनात्मक इकाई यानी स्ट्रक्चरल स्ट्रक्चरल यूनिट है, संरचनात्मक इकाई जिससे मिलकर जो द्रव्य है वो बने होते हैं, ठीक है। परमाणु क्या है, द्रव्य की संरचनात्मक इकाई है जिससे मिलकर द्रव्य बने होते हैं, यानी स्ट्रक्चरल इकाई है, ठीक है, स्ट्रक्चरल यूनिट है। यह किसी तत्व का वह सूक्ष्मतम भाग है, किसी तत्व का वह सूक्ष्मतम भाग है जिसमें वह है, जिसमें उस तत्व के सभी रासायनिक गुण उपस्थित होते हैं, जिसमें क्या होते हैं, उस तत्व के सभी रासायनिक गुण उपस्थित होते हैं। जैसे मान लीजिए ये कोई ये कोई तत्व है या कि या, या फिर ये कोई पदार्थ है मान लीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे यहाँ पे जो भी जिस, जिस जिससे मिलकर बना होगा, जिससे मिलकर बना होगा उसका यदि एक चीज़ निकालेंगे हम, ठीक है, एक एक कण यदि निकालेंगे, मैं एक साधारण एग्जांपल के सहायता से यहाँ पे बता रहा हूँ आपको। यहाँ पे एक कण यदि निकालेंगे तो इसके जो जो रासायनिक गुण है, रासायनिक गुण जो रहेंगे वो सभी सेम रहेंगे, किसके, जो इसके बाकी जो है, बाकी जो संगठन, बाकी जो मिलकर बने हैं, ठीक है। इस प्रकार ऐसा हम ऐसा हम यहाँ पे यहाँ पे ऐसा बताया गया है, ऐसा हम समझ रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये यही बताया है कि यह किसी तत्व का सूक्ष्मतम भाग है। जो परमाणु होता है वह किसी तत्व का सूक्ष्मतम भाग है जिसमें ये तत्व है, ये किसी तत्व का सूक्ष्मतम भाग है जिसमें उस तत्व के सभी रासायनिक गुण उपस्थित होते हैं, ठीक है। जितने भी रासायनिक गुण वो तत्व दर्शाएगा उतने ही उतने ही रासायनिक गुण जो संरचनात्मक इकाई है, जो परमाणु है, वो भी दर्शाएगी, ठीक है। प्रत्येक तत्व कुछ विशिष्ट प्रकार के परमाणुओं से निर्मित होता है। प्रत्येक तत्व है, प्रत्येक तत्व जो जो भी है, जो हर एक तत्व कुछ विशिष्ट प्रकार के परमाणु से निर्मित होता है। इसलिए विभिन्न, इसलिए ब्रह्मांड में जितने भी तत्व है उतने प्रकार के परमाणु भी है, ठीक है। अलग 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 तत्व अलग अलग परमाणु से मिलकर बने होते हैं, इसका कहने का मतलब ये है। और ब्रह्मांड में जितने भी तत्व है उसके उतने प्रकार के परमाणु भी यहाँ पे उपस्थित हैं, ठीक है। आगे चलते हैं मॉलिक्यूल के बारे में, अणु के बारे में। तो परमाणु से मिलकर बने होते हैं क्या? अणु, ठीक है। परमाणु आपस में क्रिया करके बनाते हैं क्या? अणु। तो ये हम अणु यानी मॉलिक्यूल पढ़ेंगे, ठीक है। अणु पदार्थ का वह <coughs> सॉरी अणु पदार्थ का वह छोटा कण है जो प्रकृति में स्वतंत्र अवस्था में पाया जाता है। अणु प्रकृति में स्वतंत्र अवस्था में पाया जाता है, लेकिन रासायनिक प्रतिक्रिया या अभिक्रिया में भाग नहीं ले सकता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जो अणु है प्रकृति में स्वतंत्र अवस्था में पाया जाता है, लेकिन रासायनिक अभिक्रिया या प्रतिक्रिया में भाग नहीं लेता है। रासायनिक अभिक्रिया में अणु दो या दो से अधिक एक ही प्रकार या अलग-अलग प्रकार के परमाणु से मिलकर बना होता है। जो अणु रहता है, अणु एक ही प्रकार के परमाणु, एक ही, जैसे हाइड्रोजन हाइड्रोजन से मिलकर बन गया, क्लोरीन क्लोरीन से मिलकर बन गया, इस प्रकार से नाइट्रोजन नाइट्रोजन से मिलकर बन गया। इस प्रकार से यदि एग्जाम्पल लें तो यहाँ पे एक ही प्रकार के <coughs> सॉरी यार खांसी चल रही है, कोई बात नहीं, खैर मौसम परिवर्तन है, होता रहता है। चलिए हम मैं फिर से आपको रिपीट कर देता हूँ, कोई दिक्कत नहीं। रासायनिक विज्ञान में अणु दो या दो से अधिक एक ही प्रकार या अलग-अलग प्रकार के परमाणु से मिलकर बना होता है। एक ही प्रकार से मिलकर बना हो या फिर अलग-अलग, जैसे ओ टू ओ टू ले लिए, एन टू ले लिए, ठीक है, इस प्रकार से एच टू वगैरह ले लिए। तो इस प्रकार ये एक ही प्रकार के परमाणु से मिलकर बना है, ये अणु है, ठीक है, ये अणु एक ही प्रकार के परमाणु से मिलकर बना है। यदि हम अन्य एग्जाम्पल एग्जाम्पल की बात करें तो यहाँ पे हम देखते हैं एच टू ओ, ये अलग अलग परमाणु से मिलकर बना है। हाइड्रोजन और ऑक्सीजन दो अलग अलग परमाणु से मिलकर बना है ये अणु, ठीक है। जो जल का अणु है वो दो अलग अलग परमाणु से मिलकर बना हुआ है, ये यहाँ पे बताने का प्रयास किया जा रहा है, ठीक है। यहाँ पे ये बताया है अणु के बारे में। परमाणु मजबूत रासायनिक बंधन के कारण आपस में जुड़े रहते हैं और अणु का निर्माण करते हैं। अगला है अणु की संकल्पना ठोस, द्रव और गैस के लिए अलग अलग हो सकती है। जो अणु की संकल्पना है वो किसके लिए? ठोस, द्रव और गैस के लिए अलग अलग हो सकती है। अणु पदार्थ के सबसे छोटे भाग को कहते हैं। अणु किसको कहते हैं? पदार्थ के सबसे छोटे भाग को कहते हैं। और यह कथन जो है, ये जो कथन है वो गैसों के लिए ज़्यादा उपयुक्त है। गैस के लिए ज़्यादा उपयुक्त कौन सा कथन? अणु पदार्थ के सबसे छोटे भाग होते हैं।
उदाहरण के लिए हम लेते हैं ऑक्सीजन गैस। ऑक्सीजन गैस उसके स्वतंत्र अणुओं का एक समूह है, ये इसका एग्जाम्पल हो गया, ठीक है। ऑक्सीजन गैस जो है स्वतंत्र अणुओं का एक समूह है, ठीक है। अगला देखते हैं, अणु में कोई विद्युत आवेश नहीं होता है। अणु में कोई, जैसे हम बात करते हैं एच टू, एच टू में इसमें कोई विद्युत आवेश नहीं होगा, एन ए सी एल इसमें कोई विद्युत आवेश नहीं होगा। इस प्रकार अणु जो रहता है, ठीक है, अणु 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 में कोई विद्युत आवेश नहीं होता है, ठीक है। या फिर अणु की बात करें तो हम जैसे आ, हम बात करते हैं ओ टू, ओ टू में कोई विद्युत आवेश नहीं होगा, यानी अणु में कोई भी विद्युत आवेश नहीं होता है। अणु एक ही तत्व के परमाणु से मिलकर बने हो सकते हैं। अणु जो होते हैं एक ही तत्व के परमाणु से मिलकर बने हो सकते हैं या अलग अलग तत्वों के परमाणु से मिलकर भी बने हो सकते हैं। तो ये थे अणु। और परमाणु से किस, किस प्रकार ये संयोग करते हैं, तो यहाँ पर ये संरचनाएं दी गई है। एच टू ओ, एच के दो, एच यानी हाइड्रोजन के दो परमाणु, ऑक्सीजन के एक परमाणु मिलकर बनाएगा एच टू ओ। यहाँ पे एन एच थ्री यानी अमोनिया, अमोनिया में हम देख रहे हैं कि नाइट्रोजन जो है हाइड्रोजन के तीन परमाणु से मिलकर यहाँ पे ये अणु बना रहा है, यानी ये त्रिपरमाणुक हो गया, यानी नहीं चार, चार परमाणविक हो गया, परमाणुक। खैर ये परमाणु परमाणु की कंडीशन मैं आपको आगे बताऊंगा, अभी ये समझ लीजिए किस प्रकार ये ये कनेक्ट हुए हैं। सी ओ टू, ठीक है, कार्बन का एक परमाणु, ऑक्सीजन के दो परमाणु आपस में मिलकर बनाए सी ओ टू। इस प्रकार मीथेन सी एच फोर, कार्बन का एक परमाणु और हाइड्रोजन के चार परमाणु मिलकर बने हैं मीथेन, ठीक है। तो यहाँ पे जो ओ, ओ है ऑक्सीजन, ये तो आपको समझ में आ गया, सी क्या है कार्बन, एच क्या है हाइड्रोजन और जो एन है नाइट्रोजन। इस प्रकार से ये तत्व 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 जो है या फिर जो अलग अलग परमाणु है, जो परमाणु है अलग अलग परमाणु है, परमाणु से मिलकर अणु बने, ठीक है। अणु के प्रकार देखते हैं, ठीक है। अणु जो बनते हैं, अणु के प्रकार हम देखेंगे। अणु के प्रकार दो प्रकार के होते हैं, सम अणु अथवा तत्व के अणु, विषम अणु अथवा यौगिकों के अणु, ठीक है। इसको हम देखते हैं। सम अणु क्या होते हैं, सम अणु अथवा तत्व के अणु क्या होते हैं, ऐसे अणु जो समान प्रकार के परमाणु के संयोजन से बने होते हैं, ऐसे अणु जो समान प्रकार के परमाणु के संयोजन से बने होते हैं सम अणु कहलाते हैं। सभी तत्वों के सम, आ, सभी तत्वों के अणु सम अणु होते हैं। उदाहरण के लिए हम देखते हैं ऑक्सीजन ओ टू, ठीक है, हाइड्रोजन एच टू और क्लोरीन सी एल टू। तो इस प्रकार ये कौन से हैं, ये सम अणु है, सम अणु या तत्व के अणु है, ठीक है। जो तत्व के अणु रहते हैं वो सम अणु कहलाएंगे, क्योंकि ये एक, एक ही प्रकार जो समान प्रकार के परमाणु के संयोजन से ये बने होते हैं। दूसरा है विषम अणु अथवा यौगिकों यौगिकों के अणु, ठीक है, या कंपाउंड के एटम बोल सकते हैं हम, ठीक है, कंपाउंड के मॉलिक्यूल, सॉरी एटम नहीं मॉलिक्यूल। ऐसे अणु जो दो या दो से अधिक तत्वों के परमाणु के संयोजन से निर्मित होते हैं विषम अणु कहलाते हैं। कैसे? ऐसे अणु जो दो या दो से अधिक तत्वों के, यानी अलग अलग तत्वों के परमाणु, अलग अलग तत्वों के परमाणु के संयोजन से निर्मित होते हैं विषम अणु कहलाते हैं। सभी यौगिकों के अणु विषम अणु होते हैं। जो भी यौगिक रहते हैं सभी के जो आ, सभी यौगिक जो अणु रहते हैं वो कैसे रहते हैं, विषम अणु होते हैं। उदाहरण के लिए जल जैसे H2 यहाँ पे लेते हैं, ठीक है, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का ये मिश्रण होता है। परमाणु कौन सा है इसमें, हाइड्रोजन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन दो परमाणु है, इनसे मिलकर यानी इनसे मिलकर ये बना है यौगिक यानी जल, ठीक है, जल है वो वो हाइड्रोजन जो जल है हाइड्रोजन ऑक्सीजन से मिलकर बना है, तो यहाँ पे क्या है, विषम अणु है, ठीक है, विषम अणु, विषम अणु हम इसको इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि ये अलग अलग परमाणु, अधिक तत्वों के परमाणु के संयोजन से मिलकर बना है, दो या दो से अधिक तत्वों के परमाणु के संयोजन से मिलकर बना है, ठीक है। ये हाइड्रोजन परमाणु है और ऑक्सीजन परमाणु, ये दो से मिलकर बना है, ठीक है। यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड की बात करें तो CO2, तो यहाँ पे भी दो अलग अलग प्रकार के परमाणु हैं, कार्बन, कार्बन और ऑक्सीजन। यह CO2 बना, ये कार्बन डाइऑक्साइड बना, ये ये किसका एग्जाम्पल, ये है विषम अणु अथवा यौगिक के अणु के एग्जाम्पल है, ठीक है। अगला टॉपिक है परमाणुकता, बहुत इंपॉर्टेंट है। किसी तत्व अथवा यौगिक के अणु के निर्माण में प्रयुक्त होने वाले परमाणु की संख्या, किसी तत्व अथवा यौगिक के अणु के निर्माण में प्रयुक्त होने वाले परमाणु की संख्या उस तत्व अथवा यौगिक की परमाणुकता कहलाती है, ठीक है। यहाँ पर देखते हैं एग्जाम्पल, ऑर्गन, एक अणु, एक, एक अणु में परमाणु की संख्या, तो ऑर्गन, ऑर्गन में एक अणु होगा, ठीक है, ये एकल परमाणु होगा। हीलियम, हीलियम अणु में एक, जो एक है, एक परमाणु होगा, तो ये, तो ये एकल परमाणु हो गया। आयरन, आयरन में एक, एक, एक परमाणु होगा, आयरन अणु में एक परमाणु होगा, तो यहाँ पे ये कैसा हो जाएगा, एकल परमाणु, ठीक है। जो हाइड्रोजन, हाइड्रोजन, ठीक है, हाइड्रोजन में हाइड्रोजन का अणु बनाएंगे, अणु कैसा रहेगा, यहाँ पे दो, दो परमाणु से मिलकर बना होगा, तो इनमें पर, परमाणु की संख्या कितनी होगी, दो, तो परमाणु की संख्या के, के अनुसार हम निकालते हैं परमाणुकता, तो ये दो ही परमाणु हो जाएगा। क्लोरीन, क्लोरीन Cl2, ठीक है, सी एल, सी एल जो अणु रहेगा, सी एल अणु Cl2 यौगिक बनाए, यौगिक सॉरी अणु बनाएगा, ठीक है, Cl2 अणु बनाएगा, तो इसमें ये कैसा हो जाएगा, द्विपरमाणुक हो जाएगा, द्विपरमाणुक। और जल, जल जो यौगिक है, यौगिक के यौगिक जो, जो जल है यानी H2O, ठीक है, H2O में देखेंगे हम त्रिपरमाणुक होगा, यानी तीन, तीन परमाणु से मिलकर बनाएगा, दो, दो हाइड्रोजन के परमाणु रहेंगे और एक ऑक्सीजन का, तो ये हो जाएगा इस प्रकार त्रिपरमाणुक, त्रिपरमाणुक, ठीक है, परमाणु सॉरी परमाणु बोल दिया मैंने, परमाणु हो जाएगा वो, ठीक है। अमोनिया यौगिक है ये, तो अमोनिया NH3, तो यहाँ पे एन, एन का एक परमाणु और हाइड्रोजन के तीन परमाणु, इस प्रकार कितने हो गए, चार हो गए, तो चतुर्परमाणुक हो गए, चतुर्परमाणुक हो गया, ठीक है। जो तत्व या यौगिक है कैसा हो जाएगा, चतुर्परमाणु, परमाणु यानी परमाणुकता इसकी हो जाएगी चार, ठीक है, चार। सल्फर है, सल्फर S eight, S eight के रूप में उपस्थित होता है, ठीक है, एस एट के रूप में उपस्थित होता है, तो इसमें अणु, ये अणु है, इसमें परमाणु की संख्या कितनी हो जाएगी, आठ, ये कैसा हो जाएगा, बहुपरमाणुक, ठीक है, बहुपरमाणुक, बहुपरमाणुक हो जाएगा। इस प्रकार ये है परमाणुकता, ठीक है। अब है आयन, आयन टॉपिक हम पढ़ेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ध्यान से समझिए। वे परमाणु अथवा परमाणु समूह जिन पर नेट आवेश यानी नेट चार्ज विद्यमान होता है, आयन कहलाते हैं। एक सामान्य परमाणु में इलेक्ट्रॉन तथा प्रोटॉन पर आवेश की मात्रा तथा उनकी संख्या बराबर होती है।
कोई भी परमाणु है, सामान्य परमाणु हम लेते हैं जैसे हाइड्रोजन या कार्बन या नाइट्रोजन, इस प्रकार से यदि हम लेंगे तो इसमें, या फिर सोडियम ले, ले सकते हैं, या फिर सो, सोडियम ले सकते हैं, क्लोरीन ले सकते हैं, ये सामान्य परमाणु है। तो इसमें जो आयन है, आयन नहीं होंगे, या फिर ये बोल सकते हैं कि उनमें क्या होंगे, जो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन और नंबर ऑफ प्रोटॉन ये बराबर होंगे। ठीक है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन और नंबर ऑफ प्रोटॉन, ठीक है, प्रोटॉन की संख्या और इलेक्ट्रॉन की संख्या यहाँ पे बराबर होगी, तो यहाँ पे ये इन पर आयन नहीं होगा। लेकिन हम यदि बात करें इस पे आगे आ, आगे इसको क्या बोलेंगे, इसको इसको हम बोलेंगे नेट आवेश। नेट आवेश क्या हो जाएगा, शून्य। इस यदि हम आगे बात करें तो उसके इसको इस पर जो नेट आवेश रहेगा वो शून्य हो जाएगा, नेट आवेश शून्य हो जाएगा, यानी आवेश इसमें होगा ही नहीं। क्योंकि यहाँ पे क्या है, यहाँ पे देखिए नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन यानी इलेक्ट्रॉनों की संख्या, इलेक्ट्रॉनों की संख्या और प्रोटॉनों की संख्या यहाँ पे बराबर है। किसी सामान्य परमाणु की हम बात कर रहे हैं, किसी सामान्य परमाणु की बात कर रहे हैं, ठीक है, कोई भी सामान्य परमाणु में इलेक्ट्रॉन की संख्या और प्रोटॉन की संख्या बराबर होती है, ठीक है। तो यहाँ पे ये हो, इसमें क्या हो जाएगा, कौन सा आवेश हो जाएगा इसमें, इसका नेट आवेश हो जाएगा शून्य, यानी जीरो आवेश होगा इसमें, ठीक है। किसी सामान्य परमाणु आवेश कितना होगा, जीरो। अब आगे बात करते हैं कि ये आवेशित कैसे होते हैं। परंतु यदि परमाणु अथवा परमाणु समूह में इलेक्ट्रॉन तथा प्रोटॉन की संख्या असमान हो, यदि यहाँ पे हम क्या देख रहे थे, इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन की संख्या यदि बराबर हो तो ये इसमें नेट आवेश कितना हो जाएगा, नेट आवेश हो जाएगा शून्य, जीरो, ठीक है, इस प्रकार से हो जाएगा। लेकिन लेकिन यदि हम बात करें इसमें एक भी कम ज़्यादा हुआ तो इसमें आवेश आ जाता है, इसमें इसमें आवेश आ जाता है, ठीक है। और आवेश आ गया तो पहले क्या हो रहा था, शून्य, इसका नेट आवेश शून्य था, अब अब क्या हो जाएगा, अब जो नेट आवेश हो जाएगा गैर शून्य हो जाएगा, यानी नॉन जीरो चार्ज हो जाएगा। क्या कैसा हो जाएगा, गैर शून्य आवेश, गैर शून्य आवेश, ठीक है, गैर शून्य आवेश हो जाएगा इसमें। तो और आवेश की जो जो गैर शून्य आवेश की प्रकृति है वो आ, इसकी जो प्रकृति यानी नेचर ऑफ चार्ज के आधार पे आयन दो प्रकार के होते हैं। आवेश की प्रकृति के आधार पे आयन कितने प्रकार के होंगे, दो, दो प्रकार के होंगे, एक हो, एक होगा धनायन और दूसरा होगा ऋणायन, ठीक है। अब धनायन कंडीशन कब बनेगी, यानी धनायन को इंग्लिश में बोलते हैं कैटायन, इसकी कंडीशन कब बनेगी, यदि आयन पर धनावेश यानी पॉजिटिव चार्ज विद्यमान हो तो उसे हम धनायन कहते हैं, पॉजिटिव चार्ज विद्यमान हो। देखो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन यहाँ पे जब इक्वल है तो इसमें नेट आवेश शून्य है, लेकिन यहाँ पे क्या धनायन की कंडीशन हो गई, धनायन कंडीशन हो गई तो यहाँ पे धन धनायन यानी नंबर ऑफ प्रोटॉन्स, ठीक है, प्रोटॉनों की संख्या यहाँ पे अधिक होगी, धनायन में प्रोटॉनों की संख्या इलेक्ट्रॉनों की संख्या से अधिक होगी। किसकी किसकी तुलना में, जो प्रोटॉन किस के संख्या की तुलना है किससे, यदि इलेक्ट्रॉन की संख्या की तुलना से करें तो इसमें प्रोटॉन की संख्या अधिक होगी, यदि पॉजिटिव यानी धनात्मक आवेश ज़्यादा होगा, धनात्मक चार्ज वहाँ पे ज़्यादा होगा, यानी प्रोटॉन की संख्या यहाँ पे ज़्यादा होगी, सिंपल भाषा में बोले प्रोटॉन की संख्या यहाँ पे ज़्यादा होगी तो ये हो जाएगा धनायन।
क्या दर्शाएगा, ये धन आयन दर्शाएगा, ठीक है। जैसे हम बात करते हैं एन ए प्लस, ठीक है, तो यहाँ पे इस वाले परमाणु में क्या हुआ, इस वाले परमाणु में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कम हो गए और नंबर ऑफ प्रोटॉन यानी प्रोटॉन की संख्या पे ज़्यादा हो गई, इसलिए क्या दर्शा रहा है, धन आवेश। यहाँ पे देखते हैं, ठीक है, ये एग्जाम्पल यहाँ पर यहाँ पर दिया जा रहा है एन ए प्लस, ठीक है, एन ए प्लस यानी सोडियम प्लस, प्रोटॉनों की संख्या यहाँ पे कितनी है ग्यारह और इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी होगी यहाँ पे दस, यहाँ पे असमान हो गए ग्यारह और दस। पहले पहले क्या थे, पहले हम बात करें सामान्य परमाणु में तो ग्यारह ग्यारह थे दोनों, ठीक है, लेकिन यहाँ पे हम बात करें यहाँ पे धनावेश किस कंडीशन में आएगा, जब यहाँ पे प्रोटॉनों की संख्या और इलेक्ट्रॉनों की संख्या में असमानता आएगी तो यहाँ पे प्रोटॉनों की संख्या अधिक होगी, प्रोटॉनों की संख्या अधिक होगी किसकी तुलना में, इलेक्ट्रॉनों की संख्या में। तो यहाँ पे प्रोटॉनों की संख्या अधिक है, यहाँ पे ग्यारह है, प्रोटॉनों की संख्या कितनी है ग्यारह है, और यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक संख्या कितनी है दस, तो नेट आवेश कितना आएगा इसका धन एक, यानी सोडियम के ऊपर लगाएंगे हम धन एक, तो इसका चार्ज हम इस प्रकार से दर्शाएंगे धनायन, यानी इंग्लिश से बोलेंगे कैटायन, इस प्रकार से हम इसको दर्शाते हैं, ठीक है। अगला है ऋणायन यानी एनायन, ठीक है, एनायन इसको इंग्लिश में बोलते हैं। ये भी सेम कंडीशन है, इसमें यदि सामान्य यदि हम बात करें तो इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन इसमें सेम होते हैं। कब, जब जब हम बात करते हैं किसकी, आयन, आयन की, जब जीरो आयन वाली बात हो रही है, ठीक है, zero ion, zero zero ion, zero ion वाली कंडीशन होती है, तो वहाँ पे क्या होता है, इन दोनों की संख्या समान होती है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन और नंबर ऑफ प्रोटॉन, यानी प्रोटॉन की संख्या और इलेक्ट्रॉन की संख्या किसी परमाणु में समान होती है, तब जीरो जो नेट आवेश होता है जीरो आवेश होता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे इनमें से कोई एक कम ज़्यादा हुआ तो आ, यहाँ पे आयन लग जाता है, ठीक है, आयन वाली कंडीशन आने लगती है। अब यहाँ पे देखिए जो ऋणायन यानी एनायन वाली कंडीशन वो कब आती है, ठीक है, यदि आयन पर ऋणावेश विद्यमान हो तो उसे ऋणायन कहेंगे। ऋणायन में इलेक्ट्रॉनों की संख्या प्रोटॉनों की संख्या से अधिक होती है, ये कंडीशन बनती है। ऋणायन में क्या होती है, इलेक्ट्रॉनों की संख्या प्रोटॉनों की संख्या से अधिक होती है। यहाँ पे हम देखते हैं क्लोरीन वाले एग्जाम्पल, क्लोरीन क्लोराइड आयन में देखते हैं हम, प्रोटॉनों की संख्या यहाँ पे कितनी सत्रह और इलेक्ट्रॉनों की संख्या यहाँ पे कितनी हो गई है अठारह, अठारह, ठीक है। तो यहाँ पे कैसा हो गया, यहाँ पे यहाँ पे देखो, यहाँ पे जो number of electron number of proton की संख्या यहाँ पे चेंज हो गई, मतलब एक समान नहीं रही, और समान नहीं रही तो यहाँ पे के यहाँ पे इसमें आयन लगाने की कंडीशन आएगी, तो आयन कैसे लगाएंगे हम, हमने यहाँ पे देखा कि इलेक्ट्रॉनों की संख्या यहाँ पे ज़्यादा है, तो इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन होते हैं जो नेगेटिव चार्ज रहते हैं, यानी ऋणात्मक आवेश रहता है इनमें इलेक्ट्रॉन में, तो यहाँ पे हम हम क्या लगाएंगे, यहाँ पे लगाएंगे इस, इस वाले परमाणु में यानी क्लोराइड आयन में लगाएंगे हम माइनस सी एल माइनस, तो यहाँ पे नेट आवेश नेट आवेश कितना आएगा माइनस वन, तो यहाँ पे हम लगा देंगे माइनस वन, माइनस वन, ठीक है। तो जो नेट आवेश जो रहता है वो हम यहाँ पे लगा देते हैं इसके ऊपर इस प्रकार से, या सी एल माइनस लिख सकते हैं या सी एल माइनस वन लिख सकते हैं, बात दोनों की एक ही है। तो इस प्रकार जो ऋणायन रहता है वो इस प्रकार हम दर्शाते हैं, ठीक है। प्रोटॉनों की संख्या कम हो जाती है किससे, इलेक्ट्रॉनों की संख्या से किसी परमाणु में। तो यहाँ पे यहाँ पे इसका एग्जाम्पल के तौर पर हमने देखे क्लोराइड आयन, ठीक है।
तो I hope ये जो टॉपिक्स है जो अभी हमने डिस्कस किए वो भी आपको समझ में आ गए होंगे। यहाँ पे हमने ऋणायन, धनायन, आयन के बारे में पढ़ा, ठीक है, परमाणुकता हमने पढ़ा, अणुओं के प्रकार पढ़ा, और यहाँ पे अणु का अणु पढ़ा, फिर परमाणु, इससे पहले परमाणु पढ़े थे, फिर डाल्टन के परमाणु सिद्धांत की वर्तमान स्थिति, डाल्टन के परमाणु सिद्धांत की सीमाएं, डाल्टन के परमाणु सिद्धांत के अनुप्रयोग और डाल्टन परमाणु सिद्धांत के मुख्य बिंदु, ये सारी चीज़ें। और जो यूनानी और भारत भारतीय जो दर्शन दर्शन के अनुसार जो परमाणुवाद की जो परिभाषा है जो जो उन्हें प्रतिपादित की है वो हमने देखे, ठीक है। तो I hope ये जो लेक्चर आपको पसंद आया होगा, और यदि लेक्चर पसंद आए तो लेक्चर को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ जिन्हें इनकी सबसे ज़्यादा आवश्यकता है। और इसके बाद हम जो अगले टॉपिक है वो नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। तब तक के लिए जय हिंद। यदि आप MPPSC और Vyapam से संबंधित एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो Unacademy आपके लिए लेकर आए हैं लाइव स्पेशल क्लासेस और free test series. Live special classes में आपको क्या मिलेगा, आपको इंटरेक्ट करने का मौका मिलेगा टॉप एजुकेटर्स से और आपको लाइव क्लासेस मिलेगी। और इसके लिए आपको डाउनलोड करना होगा Unacademy का ऐप और आपको लॉगिन होना पड़ेगा और अपना गोल चूज करना पड़ेगा MPPSC और Vyapam से संबंधित, और आपकी लर्निंग यहाँ से स्टार्ट होती है only on India's largest learning platform Unacademy पर। Unacademy का जो ऐप है इस प्रकार दिखता है और आप यहाँ पे जो अपना गोल चूज करेंगे वो इस प्रकार कर सकते हैं MPPSC और Vyapam से संबंधित। साथ ही साथ यहाँ पे आपको मिलते हैं डाउट क्लियरिंग सेशन, आप अपने डाउट क्लियर कर सकते हैं इन सेशन में अपने क्वेश्चन भेज के, और आप यहाँ पे टाइप करके कर सकते हैं अपने क्वेश्चन वहाँ पे भेज सकते हैं और साथ ही साथ इमेज के फॉर्म में भी वहाँ पे भेज सकते हैं। इसके साथ आप जो एमसीक्यू वगैरह जब कंडक्ट कराए जाएंगे तो आप पोल के माध्यम से अपने एमसीक्यू का आंसर वहाँ पे दे सकते हैं। साथ ही साथ पीडीएफ और नोट्स यदि डाउनलोड करना है तो यहाँ पे इसका भी ऑप्शन है। हर हर लेक्चर के बाद आपको यहाँ पे इसके नोट्स डाउनलोड करने के ऑप्शन मिल जाते हैं। और इसके साथ MPPSC T20 series आपको यहाँ पे मिल रही है डेली आठ बजे, इसमें बीस क्वेश्चन होंगे और बीस मिनट में आपको इनके आंसर देने देने होंगे। इसके साथ आपको मिलता है इसमें रियल टाइम एग्जाम एक्सपीरियंस। और ये जो ये जो पेपर होगा इसका जो इसमें जो भी डाउट होंगे आपको वो कंप्लीट जो आपके क्लियर कराए जाएंगे साढ़े आठ बजे से साढ़े नौ बजे तक डेली, जो टॉप एजुकेटर्स है उनके द्वारा। Free live क्लास और प्लस क्लास में क्या फ़र्क है, यहाँ पे प्लस क्लास में आपको मिलेंगे complete syllabus, unlimited practice sets और पीडीएफ नोट्स यहाँ पे अनलिमिटेड मिलेंगे आपको, और all doubt solve by top educators. और यदि आप फ्री क्लास यहाँ पे ज्वाइन करेंगे तो आपको यहाँ पे ये सारी चीज़ें जो हैं वो लिमिटेड हो जाएगी। इसके और क्या बेनिफिट्स है, आप अपने पसंदीदा टीचर से पढ़ सकते हैं और विभिन्न प्रकार के यहाँ पे बैच है, आप उन बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। और यहाँ पे डाउट क्लियरिंग सेशन भी होते हैं और यहाँ पे पोल भी क्रिएट कराए जाते हैं, कमेंट्स आप कर सकते हैं जो भी आपके कमेंट्स हैं, और यहाँ पे क्विज भी सॉल्व कराई जाती है। वन subscription आपको लेना पड़ेगा और अनलिमिटेड एक्सेस आप इससे प्राप्त कर सकते हैं। आप यहाँ पे इन लेक्चर्स को डाउनलोड कर सकते हैं, इन वीडियोस को डाउनलोड कर सकते हैं ऑफलाइन आप देख सकते हैं बाद में, और पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं रिवीजन के लिए। आप देख सकते हैं यहाँ पे जो बैच है अक्टूबर में वो इस प्रकार से शुरू होने वाली है, जैसे एमपीएसआई का बैच है, एमपीएसआई की बैच जो अन्य बैच सेकंड बैच है, ठीक है, इस प्रकार से जो अन्य बैच है आप इनमें से जो भी आपको पसंद है आप इन बैच में एनरोल हो सकते हैं।
subscription लेते टाइम आप हमारे प्रोमो कोड का यूज़ कर सकते हैं। प्रोमो कोड है sarkar10, इससे आपको 10% तक की छूट मिल सकती है इस subscription में। तो इस प्रोमो कोड का उपयोग आप ज़रूर करें। आप इस क्लास का subscription ले सकते हैं और ये पढ़ाई जा रही है मध्य प्रदेश के टॉप एजुकेटर्स के द्वारा।